आगरा में सरवाधेट लोग की एड चैनल सीन्यूस की एड को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें देश में कोरोना की चाल तेज हो गई है संख्या बढ़ने से सभी लोग परिशान हैं सभी को जरूरत है कोरोना के प्रती जाग रुक रहने की कोरोना के जो नियम सरकार और स्वास्य मंत्रा लेने जारी किये हैं उसका पालन करना चाहिए तब ही इसकी चेन को तोड़ा जा सकता है इस बारे में जिलास्पताल कोविट के मरीजों का बहतर इलाज और जाच कर रहा है जिलास्पताल के पास पर्याप्त मात्रा में संसाधन मौजूद है CMS का कहना है कि लोगों को सरकार द्वारा बनाई गई गाइडलाइन्स का पालन करना चाहिए लोगों को मास्क जरूर पहना चाहिए इसके बिना घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए लोगों को बाहर निकलते समय जेव में सैनिटाइजर जरूर रखना चाहिए इसके अलावा बाजार में जाते समय सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना चाहिए दो से तीन गज की दूरी बनाए रखना चाहिए, ऐसी साब्धानी बरतने से कोरोना संक्रमेंट से बचा जा सकता है लोगों को इसका ध्यान रखना पड़ेगा कि मास्क लेके चलें, सोचल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, गलब्स पहनें, बेवज़े घर से न निकलें जो प्रोफाल एक्टिव मेडिकेचन सासन से, इसासन में दी हुए स्वास बिवाग में जो एडवाजरी जाली की है, लोगों से अपील है, उसका पालन करें ताजनगरी में मार्श के माहा से लेकर अब तक कोरोना की चेन एक दिन छोड़ कर शायद ही किसी और दिन कभी ब्रेक हुई हो ताजनगरी के लोगों को कोरोना की चेन ब्रेक होने का बेसवरी से इंतिजार है, लेकिन जिस तेजी के साथ संक्रमन फैल रहा है, उसको देखते हुए लगता है कि लोगों को इसका लंबा इंतिजार करना पड़ेगा लेकिन अगर लोग बाजार जाते समय, खरीदारी करते समय और सुभा शाम घूमते समय मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें तो इसकी चेन को जल्द ही ब्रेक किया जा सकता है, क्योंकि संक्रमन से बचने का इस से अच्छा और कोई उपाए नहीं है सीनियोस के लिए विनो जूनियर की रिपोर्ट